Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। देखिए आज का सेटअप रहेगा हमारा आई फाइव का ट्वेल्थ जनरेशन के साथ में, model number one two four double zero. Inbuilt graphic के साथ ये processor आता है। लेटेस्ट आपकी ट्वेल्थ जनरेशन का processor है जो कि इंटेल की तरफ से है। इस processor के स्पेसिफिकेशन को देखें तो इसमें आपको छः कोर देखने को मिलते हैं जो आपकी परफॉर्मेंस वाले कोर हैं, इफिशियंस वाला कोई कोर इसमें नहीं मिलता है आपको। टोटल आपको बारह थ्रेड्स देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी इसकी 4.40 गीगाहर्ट्ज़ तक की है, बेस फ्रीक्वेंसी इसकी 2.50 गीगाहर्ट्ज़ तक की है। 18 एमबी का इंटेल स्मार्ट कैश मेमोरी इसमें देखने को मिलती है। बेस पावर इसकी 65 वाट की है, टर्बो पावर इसकी 117 वाट की है। एक सौ अट्ठाईस जी बी तक रैम आप लगा सकते हो और दो टेक्नोलॉजी यूज हुई है इसमें, डी डी आर फाइव की अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की और डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम आप सपोर्ट करा सकते हो। इंटेल का यू एच डी ग्राफिक देखने को मिलता है, 730 मॉडल है, काफ़ी तगड़ा ग्राफिक आपको देखने को मिलता है, जिसकी फ्रिक्वेंसी काफ़ी बढ़िया है, 1.45 गीगाहर्ट्ज़ तक की, यानी कि साढ़े चौदह सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी है इस ग्राफिक की जो इनबिल्ट मिलता है इंटेल की तरफ से। फिर भी अगर आपको इससे संतुष्टि नहीं है तो आप ग्राफिक कार्ड लगा पाओगे 4.0 और 5.0 P C I generation supported वाले। सॉकेट की बात करें तो एल जी ए सत्रह सौ सॉकेट पर चलने वाला ये processor है। ऑफिशियल प्राइसिंग की अगर बात करें तो ऑफिशियल प्राइसिंग इसकी एक सौ बानवे डॉलर से एक सौ निन्यानवे डॉलर है और इसके मैक्सिमम रेट एक सौ निन्यानवे डॉलर को एक डॉलर की कीमत पिचहत्तर रुपये अगर मान के मल्टीप्लाई करें तो चौदह हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये इसके रेट बन रहा है। अभी देखते हैं हमें कहाँ कहाँ पे कितने कितने में मिल रहा है देखने को। तो देखिए प्राइम ए बी जी बी एक वेबसाइट है, यहाँ पे आपको अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का देखने को मिल रहा है और एम डी कंप्यूटर्स पे अठारह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये का देखने को मिल रहा है। और बात करें अमेजोन की तो तकरीबन इक्कीस हज़ार के आसपास उस पर सेल हो रहा है। देखते हैं मदरबोर्ड के लिए, तो अगला कंपोनेंट हमारा मदरबोर्ड है Asus Prime H छः सौ दस M E D four motherboard. Intel की ट्वेल्थ जनरेशन के साथ अगर आपको D D R four setup बनाना है तब आपको सस्ता ही मदरबोर्ड देखना है और D D R five setup के लिए आप इन्वेस्ट कर सकते हो अच्छे मदरबोर्ड पे। तो इसमें आपको तमाम तरह के जो इसेंशियल पोर्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। थोड़ा विस्तार से अगर देखें तो इसमें पी एच टू वाले दो पोर्ट्स हैं, एच डी एम आई का एक पोर्ट है, डी सब वाला एक पोर्ट है, एक डिस्प्ले पोर्ट आपको देखने को मिलता है। U S B three point two generation one के दो पोर्ट्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, एक जी बी वाली लाइन का पोर्ट है, दो आपको U S B two point zero के पोर्ट्स देखने को मिलते हैं, ऑडियो जैक के तीन पोर्ट्स हैं, P C I generation four point zero, three point zero के दो स्लॉट यहाँ पे हैं, एक यहाँ पे है, एक इधर है। बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम के लिए आपके दो स्लॉट यहाँ पे दिए गए हैं। एल जी ए सत्रह सौ सॉकेट पे ट्वेल्थ जनरेशन का जो processor हमारा चलेगा वो यहाँ पे इस सॉकेट पे लग जाएगा। दो आपको एम डॉट टू के स्लॉट यहाँ पे दिए गए हैं जो आपको एक यहाँ पे और एक यहाँ पे आप लगा सकते हो। तो ये रही कुछ मुख्य बातें मदरबोर्ड की। प्राइसिंग की देखें तो सात हज़ार आठ सौ अस्सी रुपया आपका अमेजोन पे है, प्राइम ए बी जी पी पे बहत्तर सौ रुपये का ये सेल हो रहा है। D D R four technology पे और भी सपोर्टेड वाले मदरबोर्ड हैं, अलग अलग प्राइस रेंज में हैं। आप चाहो तो कोई दूसरे मॉडल भी आप ले सकते हो। फिलहाल जो है D D R five setup बनाओ तब जाके ज़्यादा इन्वेस्ट करिएगा। D D R four setup पे ये वाला मदरबोर्ड आपका ठीक ठाक रहेगा। अगला कंपोनेंट देखते हैं क्या है हमारा। तो आठ जी बी की रैम लगाएंगे डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की। बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी की बात करें तो ये एक अच्छी रैम है ये वाली एक्स पी जी अडाटा कंपनी की। इकतीस सौ उनचास रुपया इसका एम आर पी है। अभी इसके रेट थोड़े बढ़ चुके हैं और आप चाहो तो दूसरा कोई भी और कोई मॉडल भी आप ले सकते हो जो बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी का हो। जी स्किल की एक है जो उनतीस सौ पचपन रुपये की अमेजोन पे। प्रूसियल बैलिस्टिक ये जो है आपको अट्ठाईस सौ निन्यानवे रुपये की देखने को मिल रही है। तो अपनी चॉइस के अनुसार जो भी अच्छी डील मिले बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की आप रैम लगा लेना। NVMe जनरेशन तीन की लगाएंगे ढाई सौ जी बी की। जनरेशन फोर अगर हम तब लगाते जब D D R five setup हम बनाते। तो इसमें हम जो NVMe का प्रयोग कर रहे हैं उसकी कैपेसिटी दो सौ पचास जी बी है। कुछ कुछ कंपनियां दो सौ छप्पन जी बी भी हमें देती हैं। जैसे कि ये वाली जो एस पी सिलिकॉन पावर दो सौ छप्पन G B N V M E हमें दे रही है पी सी आई जनरेशन तीन वाली अट्ठाईस सौ पचास रुपये एम आर पी है। किंगस्टन कंपनी की बात करें उनतीस सौ निन्यानवे रुपये में आपको ढाई सौ जी बी स्टोरेज दे रही है एक NVMe की। तो जो सी भी अच्छी डील मिलती हो आप ले सकते हैं। अगला कंपोनेंट रहेगा हमारा 600 वाट का SMPS, जो हमारा 80 प्लस सर्टिफिकेशन वाला होगा। तो इस बिल्ड में हम यूज कर रहे हैं सिल्वर स्टोन की तरफ से आने वाला 600 वाट का 80 plus switch mode power supply, अट्ठाईस सौ निन्यानवे रुपये इसकी एम आर पी है आज की। पाँच साल इसमें आपको वारंटी देखने को मिल जाती है। तो पावर सप्लाई की कोई दिक्कत नहीं होगी, 600 वाट काफ़ी ज़्यादा है। आर जी बी कैबिनेट एक लगाएंगे तो एक देखिए बजट रेंज की आर जी बी कैबिनेट है जो हमें अमेजोन पे देखने को मिलती है। इक्कीस सौ अट्ठानवे रुपये आज का प्राइस है, पचास रुपये इसमें कूपन भी मिल रहा है, डिस्काउंट कूपन, तो इक्कीस सौ अड़तालीस के आसपास देखने को मिल जाती है। अगला कंपोनेंट हमारा रहेगा मॉनिटर, जो हम लगाएंगे एक सौ चवालीस हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाला। पंद्रह हज़ार के तकरीबन बजट में आपको तमाम तरह के ब्रांड्स देखने को मिल जाते हैं जो अलग अलग स्क्रीन साइज में आपको देखने को मिलते हैं। देखिए चौबीस इंच का है फुल एच डी में एक सौ चवालीस हर्ट्ज़ का, और ये भी चौबीस इंच का है, ये चौबीस इंच का है। और सेवेंटी फाइव हर्ट्ज़ वाली स्क्रीन अगर आपको लेनी है तो आप ले सकते हो। सत्ताईस इंच तक आपको साढ़े तेरह हज़ार के लमसम देखने को मिल जाती है, जो कि फुल एच डी रहेगी। चौबीस इंच का भी है यहाँ पे I P S panel के साथ में तेरह हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये का। और डेल का काफ़ी बढ़िया मॉडल है चौबीस इंच का full H D I P S panel के साथ में। ये वाला मॉनिटर मैं भी इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये मैंने लिया था दस हज़ार सात सौ रुपये का। फ्लिपकार्ट पे मैंने ऑर्डर किया था तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का था, लेकिन वो डिलीवर कर नहीं पाए। अमेजोन से फिर मैंने दस हज़ार सात सौ रुपये में इसको मंगाया था और आज की प्राइसिंग देखें तो चौदह हज़ार छः सौ उनहत्तर रुपये है। डील के ऊपर बात है, कभी डील अच्छी मिले तब मॉनिटर ले सकते हो। सत्ताईस इंच में अगर देखना चाह रहे हैं कोई अच्छा मॉनिटर तो सत्ताईस इंच में आपका फुल एच डी एक सौ चवालीस हर्ट्ज़ वाली रिफ्रेश रेट के साथ में एक बढ़िया मॉनिटर आपको देखने को मिल जाता है। साढ़े इक्कीस इंच में आप नौ हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये डाल के इसको आप ले सकते हो full H D I P S panel के साथ में ये वाला है। चौबीस इंच का ये वाला मॉनिटर है आपको I P S panel के साथ में देखने को मिलता है दस हज़ार चार सौ चार रुपया। तो तमाम तरह के आपके पास ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिस स्क्रीन को आप चाहें तो उस स्क्रीन को आप खरीद सकते हो। फ़िलहाल बजट मैंने पंद्रह हज़ार रुपये इस वाले सेटअप के लिए रखा है। अगला कंपोनेंट हमारा कीबोर्ड माउस का कॉम्बो रहेगा। तो कीबोर्ड माउस का कॉम्बो तमाम तरह के आपको देखने को मिल जाते हैं। चाहें तो आप अलग अलग ले सकते हो, माउस और कीबोर्ड अलग अलग आप परचेजिंग कर सकते हो। और ये वाला मॉडल आपको आठ सौ अस्सी रुपये में देखने को मिलता है, जिसमें आपको एक कीबोर्ड मिलेगा, एक माउस मिलेगा और एक माउस के लिए जो पैड होता है तो माउस पैड भी आपको देखने को मिल जाता है इस वाले मॉडल में। यहाँ पे आपको साढ़े नौ सौ रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं। अगला पार्ट रहेगा हमारा वाईफाई अडेप्टर। तो वाईफाई अडेप्टर आप अच्छे ब्रांड्स का एक लगाएँ जो अच्छी डिस्टेंस को कवर करे, यानी कि अगर आप मोबाइल हॉटस्पॉट से चला रहे हैं या फिर आपके घर में राउटर लगा है तो उसकी जो रेंज है अच्छी डिस्टेंस को कवर करे। अगर आप सीपीयू कहीं पे रख दे, रख दे रहे हैं अपना, तो आपका जो वाईफाई अडेप्टर है वो उसको कवर कर ले। तो एक टीपी लिंक है, चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको दे रहा है, अच्छी रेंज कवर करता है। यूपीएस इन सभी पार्ट्स के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में जयब्रॉनिक्स का छः सौ वी ए वाला ठीक ठाक रहेगा इसके साथ में। आप चाहें तो डबल बैटरी का भी लगा सकते हो, फिलहाल ये सिंगल बैटरी का है और इन सभी पार्ट्स के लिए ठीक ठाक रहेगा ये। तो अब देखते हैं हमारा आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन के साथ में D D R four setup का अमाउंट पूरा कितने का बैठ रहा है। तो देखिए हमारा processor है इनबिल्ट ग्राफिक के साथ में i five one two four double zero model, अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का, ASUS Prime H छः सौ दस M E D four motherboard, D D R four technology वाला बहत्तर सौ रुपये का, जी स्किल की रैम बत्तीस सौ मेगा हर्ट्स आठ जी बी की अट्ठाईस सौ निन्यानवे रुपये की, एन वी एम ई दो सौ छप्पन जी बी की अट्ठाईस सौ पचास रुपये, पावर सप्लाई छः सौ वाट अट्ठाईस सौ निन्यानवे रुपया, आर जी बी कैबिनेट इक्कीस सौ अड़तालीस रुपये की। तो टोटल हमारा सी पी यू की अगर बात करें तो छत्तीस हज़ार चार सौ पचानवे रुपये का आपका सी पी यू बन गया। तो अगर जिनको अगर सी पी यू ही लेना है, खाली नया बनवाना है, तो इस तरह पार्ट्स लगा के आप D D R four technology पे आप सेटअप तैयार कर सकते हो आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के साथ में। तकरीबन इन पार्ट्स की कीमत ऑनलाइन छत्तीस हज़ार चार सौ पचानवे रुपये बैठी आज की कीमत। और मॉनिटर के लिए बजट रखा गया है पंद्रह हज़ार रुपये, कीबोर्ड माउस का कॉम्बो आठ सौ अस्सी रुपया, वाईफाई एडेप्टर के लिए पाँच सौ रुपये, UPS के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये। तो इन पार्ट्स को भी लगाओगे तो चौवन हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपये आपका बैठ रहा है। तो किसी के पास मॉनिटर, कीबोर्ड, वाईफाई, UPS है तो उनके लिए तो ये पार्ट्स यूजलेस रहेंगे, यानी उनके कोई काम के नहीं है। और जिनके पास नहीं है तो वो इन सबको खरीद सकते हो, इनको परचेस कर सकते हो। बजट ठीक ठाक है आपका। मॉनिटर के लिए एक पंद्रह हज़ार का बजट मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि अलग अलग लुक, साइज, रिजोल्यूशन और रिफ्रेश रेट, इस तरह के तमाम तरह के फीचर्स मॉनिटर पे मैटर करते हैं। अलग अलग पर्सन अलग अलग तरह से जो है इसको इस्तेमाल करता है। तो पंद्रह हज़ार रुपये एक ठीक ठाक बजट रहता है मॉनिटर के लिए। फिलहाल हमारा जो मेन मशीन है हमारी सीपीयू, वो हमारी छत्तीस हज़ार चार सौ पचानवे रुपये में ऑनलाइन तैयार हो रही है। D D R four setup है ये सब आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के processor के साथ में। अगर आपको आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के इसी processor के साथ में D D R five setup तैयार करवाना है तो आप कमेंट करिएगा, तो मैं बहुत जल्दी ही उस वीडियो को भी मैं अपलोड कर दूंगा। अगर D D R four technology पे आप बनाना चाह रहे हो तो इसको बना सकते हो। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।